नमस्कार, मैं हूँ अरविंद कुमार सिंह और आप देख रहे हैं समाचार भारत। उत्तर प्रदेश के बलरामपुर में 35 दलित परिवार हाथ जोड़कर यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से भीख मांग रहे हैं। उनका कहना है कि देश और प्रदेश में बीजेपी की सरकार है और बीजेपी कहती है कि हम सबका साथ सबका विकास के फंडे पर काम कर रहे हैं। जातिगत भेदभाव भी हमारी सरकार में नहीं है, लेकिन इसी प्रदेश में हम सब दलितों के 300 बीघा जमीन पर कुछ दबंग भूमाफियाओं ने 27 साल से कब्जा कर रखा है और हमारी सुनने वाला कोई नहीं है। हमने जिले से लेकर मंडल तक के अधिकारियों की चौखट पर जाकर न्याय की गुहार लगाई, पैर में पड़े चप्पल तक घिस गए, सूखी रोटियों के साथ न्याय की भीख मांगा, लेकिन नतीजा शून्य रहा। अब इन दलित परिवारों की आंखों में आंसू है, माथे पर सिकुड़न और दिल में सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ से न्याय की उम्मीद है। हाथ जोड़कर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से सिर्फ एक ही गुहार लगा रहे हैं कि साहब अब आप ही सहारा हो, हमारी जमीन इन भूमाफियाओं से, भूमाफियाओं के कब्जे से मुक्त करा दीजिए, ताकि हमें और हमारे बच्चों को रहने के लिए जमीन मिल जाए और ये दो वक्त की रोटी। ये रिपोर्ट देखिए। नम आंखें हैं, चेहरे पर उदासी है। तस्वीरें उत्तर प्रदेश के बलरामपुर जनपद की है। बलरामपुर जनपद का थाना पचपेड़वा और इस थाना क्षेत्र के खाकादेई और रामनगर के लगभग 35 दलित परिवारों का दर्द देखिए और सुनिए। आज़ादी के छिहत्तर साल बाद भी बेबस लाचार दलित परिवारों को नहीं मिल रहा न्याय। उन्नीस सौ अंठानवे में थाना पचपेड़वा, ग्राम खाकादेई, रामनगर के 35 भूमिहीन दलित परिवारों को पट्टा मिला था, लेकिन 27 साल बाद भी एक जमीन का टुकड़ा इनको नसीब नहीं हुआ। आरोप है कि 27 साल से ग्राम रामनगर के दबंग भूमाफिया मोहम्मद एहसान उर्फ मुन्ना, ग्राम प्रधान रामनगर महफूज खान उर्फ सलमान ने इनकी जमीन पर कब्जा कर रखा है और जब दलित परिवार अपनी जमीन की जमीन को अपना बताता है तो जान से मारने की धमकी देता है। हालात ये हैं कि दलित अपनी ही जमीन पर मजदूर बनकर काम करने के लिए मजबूर है। ये महिलाएं क्या कहती हैं, जरा सुनिए।
समस्या यह है कि हमन के खेत बाड़ी सब कब्जाए हैं।
के कब्जे है?
मुन्ना महतो।
हाँ, कै साल से?
और अट्ठाईस साल हो गए और कोनो चीज़ का सुनाई होते ना है।
हाँ। अच्छा।
यहाँ दौड़ो वहाँ दौड़ो, मजदूर दरहा आदमी मजदूरी करी कि पेशी लड़ी।
हाँ। हाँ।
कुल बड़ी समस्या कुल बहुत है।
ठीक।
हाँ, कोनो चीज़ सुनाई।
हमार नाम सरोजनी है साहब।
क्या समस्या है?
समस्या है कि खाखा देख वहाँ रामनगर का मुन्ना महतो।
हम्म।
हमन के सत्ता सत्ताईस साल से पट्टा बना है। पट्टा ना जोतक देत हैं। कहत हैं कि खेत में हल जाबो तो हाथ पैर तोड़ देबै। ओकरे बाद में यहाँ दबाव दे के हमन का पट्टा ना मिलत है। बहुत दूर तक दौड़ चुके हैं, हमन के सुनवाई ना होत है। वहाँ बड़ा लोग हैं, हमारे मजदूर दरहा मने कहूँ दो चार से कमाई थन तो दो चार से घर में लगाई थन, बाल बच्चन का देखी थन, उन्हीं रोजी काट के लेके जाई थन, मुकदमा लड़ी थन, साहब लोग का दी थन, बिल्कुल हमारा सुनवाई नहीं होत है।
अच्छा, आपका भी है?
हाँ।
कई लोगों का ऐसा क्या नाम है?
ऐसे हम लोग का है सर।
हाँ, कई साल से ऐसा जोत रहा है?
हाँ, ऐसे बहुत साल से, जितना साल इनके सबका है उतने साल के हमरन सबका है।
सत्ताईस साल से।
हाँ,
कौन कौन जोत रहा है? मुन्ना महतो।
ये मुन्ना महतो रामनगर के।
अच्छा अच्छा,
हाँ, बहुत दिन से हम लोग परेशान हैं सर, लेकिन काम ना होत है कुछ।
हाँ, क्या नाम है आपका?
कृष्णावती।
क्या हुआ, क्या मामला है?
हमर का सत्ताईस साल भैया जो मने रामनगर महतो जोते हैं, हमर का पट्टा नहीं दियत हैं।
हाँ। हाँ।
अब दमक कह के ले लेत हैं, खेत बाड़ी नहीं दियत हैं हमन का।
हम्म,
गरीब आदमी हमरे दूसरे कमात हैं तो दूसरे खेते में लगाओ, हमर के लिए नहीं काम करत है कहूँ करते।
हाँ। हाँ। अच्छा,
हाँ भैया, तो हमर के मिल जाए।
हाँ, ठीक।
दलित अपने पट्टे के 300 बीघा जमीन के लिए पहले तहसील, फिर डीएम और फिर कमिश्नर ऑफिस तक न्याय के लिए दर दर भटक रहे हैं। अधिकारियों से न्याय की भीख मांग रहे हैं, लेकिन बेरहम अधिकारियों का दिल है कि पसीज ही नहीं रहा। 27 साल में कितनी सरकारें आईं, इन दलितों को जमीन दिलाने के नाम पर वोट ली और सरकार भी बन गई, लेकिन इन दलित परिवारों को मिला तो सिर्फ और सिर्फ धोखा। अब देखना यह है कि दबंग भूमाफिया एहसान खां उर्फ मुन्ना, ग्राम प्रधान रामनगर महफूज खान और उर्फ सलमान के चंगुल से जिला प्रशासन जमीन कब्जा मुक्त कराकर दलितों को दिला पाता है या भूमाफियाओं के सामने ऐसे ही नतमस्तक रहेगा। इस पूरे मामले पर पीड़ितों से हमारे स्टेट हेड मिथिलेश कुमार ने बात की तो उनका क्या कहना था वो सुनिए।
आज़ादी के छिहत्तर साल बाद भी आज दलितों की जो यथा और यह स्थिति है वो आज भी बद से बदतर दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है। उत्तर प्रदेश की कितने भी हुकूमत आई, बदल गई, चली गई, लेकिन आज भी दलितों की हालात जो था वो आज भी उसी हालात पे नजर आता हुआ दिखाई दे रहा है। इस वक्त समाचार भारत की टीम भारत नेपाल की सीमा से सटे खाखा देई में है और खाखा देई में लगभग दो दर्जन दलित को उन्नीस सौ में पट्टे का जमीन मिला था, क्योंकि ये दलित भूमिहीन थे और इसी भूमिहीन को सरकार उनको भूमि दे करके इनकी यथा स्थिति को सुधारने के लिए दलितों को पट्टे का जमीन दिया था। 27 साल से इन दलित के नसीब में वो पट्टे का जमीन नहीं हुआ। हमारे साथ तमाम लोग हैं और हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। क्या नाम है आपका?
हमारा नाम झिन्नन है सर।
क्या मामला है?
मामला यही है कि हम लोग उन्नीस सौ अट्ठानवे में पट्टा बना, आज तक कब्जा नहीं मिला।
हाँ। हम्म।
मुन्ना एहसान खान कब्जा किए हैं रामनगर के, और हम बीस दलित को पट्टा हुआ, आज तक कोई कब्जा नहीं मिला।
हम्म। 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 क्या मांग का है आपका?
मांग का यही है योगी सरकार से कि हमारा कब्जा दिलावें।
है।
भूमिहीन हैं हम सब।
क्या नाम है दादा?
समय।
क्या समस्या है?
यह समस्या है कि हम लोगों का खेत नहीं मिलता है।
हाँ।
हाँ।
कै साल से कब्जा है?
सत्ताईस साल से।
अच्छा। तो कितने जितने भी सरकारें आई, सरकारें चली गई, क्या आप लोगों को कोई सुनवाई नहीं?
हाँ मुन्ना। कोनो कोनो सुनवाई नहीं भाई कोई सुनवाई नहीं।
अच्छा। इस बार आप लोगों ने 2014 में, 2022 में, 2024 में किसको वोट दिए थे? भाजपा।
हम लोग भाजपा के लिए थे योगी मोदी को।
अच्छा, योगी मोदी को वोट दिए थे।
हाँ।
उसके बाद भी अभी जमीन नहीं खाली हुआ।
नहीं मिला।
कब्जा कौन किया है?
मुन्ना किया सलमान।
अच्छा, वोट किसको दिए थे भैया?
भाजपा को देते हैं।
अच्छा, किस लिए भाजपा को दिए थे?
हाँ, भाजपा को देते हैं इसलिए कि हमारा ज़मीन मिल जाए, कब्जा दिलवाए सरकार, बढ़िया सरकार है।
हाँ। हाँ। मोदी योगी को।
मोदी योगी जोगी दोनों सरकार बढ़िया है, इसलिए हम लोग वोट उन्हीं को देते हैं।
हाँ। हाँ उस हाँ। तो आप लोगों ने वोट दिया, उनकी सरकार बन गई, क्या आप जमीन नहीं मिल पाया?
ज़मीन नहीं मिल पाया, हम लोग बहुत दौड़ते हैं इधर उधर, कोई सुनवाई नहीं होता है आज तक।
हाँ। हाँ। अच्छा।
ज़मीन में कब्जा किए हैं एहसान और मुन्ना सलमान सब मिल के कब्जा किए हैं।
हाँ।
सत्ताईस साल से हम लोग का पट्टा बना रहा, आज तक कोई पट्टा खेत नहीं मिला।
हम्म। हम्म।
हाँ, हम लोग दलित वर्ग के हैं।
हम्म।
हाँ।
तो 2014 में, 2022 में, 2024 में आप लोगों ने वोट किसको दिया था?
जी। जी। हम लोग भाजपा को वोट दिए थे।
अच्छा, मोदी योगी को।
जी, मोदी योगी।
अच्छा, क्या हाँ।
हम्म, हम लोग हम लोग मोदी योगी का यहाँ दिन गए कि मतलब हमार कोई सुनवाई होई, कोई रखवाली होई, लेकिन आज तक कोई रखवाली नहीं हुआ।
हाँ।
साहब देखो, हम लोग का खेत जो है दूसरा जोत खा रहा है।
हाँ। हाँ।
हाँ, आज तक हम लोग को ज़मीन नहीं मिला।
मुस्लिम दबंग भूमाफिया।
जी, मुफ्त। हाँ।
तो क्या हो रहा है? क्यों नहीं उस क्यों नहीं जमीन आप लोगों का मिल रहा है? किसकी गलती है?
अब साहब ये दबंगई के बल पर नहीं हो रहा है और का दबंगई के बल पर।
हाँ। तो उत्तर प्रदेश इस गांव का सबसे बड़ा भूमाफिया मुन्ना खां और सलमान है। कम से कम उस भूमाफिया से जमीन योगी सरकार खाली करवा के हम दलितों के झोले में डालेगी। लेकिन वोट तो इन्होंने दिया, सरकार बनी, लेकिन इनके खाते में सिर्फ फरेब आया। इनको आज तक भी जमीन का एक भी टुकड़ा इनके नसीब में नहीं हुआ। महिला और पुरुष उत्तर प्रदेश योगी सरकार से हाथ जोड़ करके निवेदन कर रहे हैं और भीख मांग रही हैं कि हमारे आने वाले नस्ल गुलाम ना हो पाए, उस पट्टे की जमीन को हमको कब्जा दिला दे। लेकिन 27 साल बीत गया, कितनी हुकूमत आई, कितनी हुकूमत चली गई, लेकिन आज तक इन दलितों के नसीब में पट्टे का जमीन का टुकड़ा तो नहीं आया, लेकिन आया तो इनके नसीब में जितने भी नेता अधिकारी मिले, इनको भरोसा दिलाए, वोट भी दिए, लेकिन एहसान का जो बदला मिला सिर्फ इनको धोखा, इनके साथ छला गया, इनके साथ जो लोगों ने भरोसा दिया था उस भरोसा को तोड़ा गया। अब ये दलित परिवार उस पट्टे की जमीन को लेकर के तहसील से लेके जिला तक, जिला से लेके मंडल तक के दौड़ रहे हैं, इनकी चप्पलें खिस रही हैं और इनको सिर्फ जो मिलता है वो सिर्फ और सिर्फ आश्वासन मिलता है।
तो सुन लिया साहब, ये वो दलित हैं जिन्हें सिर्फ चुनाव में ठगा जाता है। ये वो दलित हैं जो आज़ादी के बाद भी दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हैं। इतिहास गवाह है कि सबसे ज़्यादा कोई सताया गया है तो वो यही दलित है। पेट पालने के लिए ये लोग ना जाने बड़े बड़े घरानों में क्या क्या किया। नेताओं ने भी इनकी मजबूरी का खूब फायदा उठाया। सरकारें बदली, किताबें बदली, कोर्ट से लेकर संसद और विधानसभा की कुर्सियां पर बैठने वाले लोग बदले, लेकिन अगर कुछ नहीं बदला तो दलितों के हालात। आज देश चांद पर पहुंच गया है, हम डिजिटल युग में जी रहे हैं, लेकिन दलितों के हालात आज भी बद से बदतर हैं और इसे साबित करती है बलरामपुर की ये खबर। सरकारी तंत्र सोया है और भूमाफिया दलितों की जमीन पर कब्जा करके ऐशो और आराम कर रहे हैं। अगर परेशान कोई है तो वो है ये दलित। ज़्यादा जानकारियों के साथ हमारे साथ इस वक्त समाचार भारत के स्टेट हेड मिथिलेश कुमार जुड़ गए हैं। मिथिलेश जी, पूरा मामला क्या है आखिर दलितों का जो इतना गंभीर आरोप है कि इसकी इनकी ही जमीन को पिछले 27 साल से कुछ दबंग भूमाफिया कब्जा किए हुए हैं, क्या वजह है कि 27 साल से इनके ही पट्टे का जमीन जिला प्रशासन इनको नहीं दिलवा पा रहा है?
अरविंद जी, एक बात साफ साफ बताना चाह रहा हूं कि ये 27 साल से इन भूमाफियाओं ने लगभग 35 दलित परिवारों के 300 बीघा जमीन पर अवैध तरीके से कब्जा कर रखे हैं।
हम्म।
और अरविंद जी, सबसे बड़ा सवाल है, बलरामपुर अति पिछड़ा जिला है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का गृह जनपद है।
हम्म।
मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दो से तीन महीने में देवी पाटन मंदिर आते हैं और वहां पे दो दिवसीय एक दिवसीय विश्राम करते हैं और लोगों को हकीकत जानते हैं।
हम्म।
लेकिन आज भी आप सोच लीजिए, आजादी के छिहत्तर साल बाद भी ये 300 बीघा जो जमीन है 35 दलित परिवारों को 27 साल से भूमाफिया कब्जा कर रखे हैं और आज भी ये अपनी न्याय के लिए गुहार लगा रहे हैं, लेकिन इनका सुनने वाला कोई नहीं है।
हम्म। हम्म।
समाचार भारत की टीम जब अरविंद जी ग्राउंड जीरो पे गई, पूरी रिपोर्ट एक रिपोर्ट करके दिखाई, तब जाकर के जिला प्रशासन जो कुंभकर्णी की नींद सो रही थी उनकी आंखें खुली और उसके बाद हरकत में आकर के सभी अधिकारियों ने यह सोचना शुरू किए कि आखिर में 27 साल से भूमाफिया इन दलितों के जमीन पे कैसे अवैध कब्जा कर रखे हैं।
हम्म। हम्म।
वहीं जो 35 दलित परिवार हैं वो मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से हाथ जोड़ करके गुहार लगा रहे हैं कि कितनी हुकूमत आई, कितनी हुकूमत उत्तर प्रदेश में चली गई और तमाम नेता आए, वादा किए कि हम आपके जमीन को दिला देंगे, लेकिन चुनाव जीतने के बाद वो चले गए और ये 35 दलित परिवारों को सिर्फ और सिर्फ मिला निराशा। इसीलिए ये 35 दलित परिवार समाचार भारत के कैमरे से गुहार लगा रहे हैं कि कम से कम हमारी जमीन को दे दीजिए।
हम्म।
अरविंद जी।
बिल्कुल, जिस तरीके से सूबे में भी सरकार भारतीय जनता पार्टी की है मिथिलेश, और देश में भी भारतीय जनता पार्टी की है, और उसके बाद अगर कंडीशन यह है कि भूमाफियाओं के चंगुल से जिला प्रशासन कब्जा मुक्त करवाना बिल्कुल नहीं चाह रहा है, या फिर कोई और खास वजह है, क्या वजह है कि अभी तक इनके जो जमीन कब्जा हुई है इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है, दलित परिवार बे, बे, बेबस है, लाचार है और अधिकारियों के चौखट पर मत्था टेक रहा है, फिर भी इनकी नहीं सुनी जा रही है, किसकी गलती मानी जा रही है इस पूरे मामले में?
जी। अरविंद जी, ये साफ साफ गलती जिला प्रशासन की और नेताओं की गलती है।
हम्म।
ये बलरामपुर भारत और नेपाल की सीमा से सटा हुआ जिला है, अति पिछड़ा जिला है और बलरामपुर जो अति पिछड़ा जिला है, ब्लॉक पचपड़वा के अंतर्गत एक खाखा देई है और रामनगर है, और दोनों ग्राम सभा में लगभग 35 दलित परिवारों को पट्टे की जमीन उन्नीस सौ अट्ठानवे मिला था, जो यहाँ के जमींदार थे मुन्ना खां, ठीक, और उसके बाद सलमान खान, इन्हीं के जमीन में लगभग दो सौ पंचानवे, लगभग 300 बीघा का जमीन मिला था।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन आज भी इन दलितों को उस पट्टे की जमीन नहीं मिल पाया। और सबसे बड़ा सवाल यह भी है अरविंद जी कि ये जो पट्टे का जमीन है उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब मिला था तो ये पट्टा इनको मिल गया, लेकिन इनको ना तो अधिकारियों ने कब्जा दिलाया और ना ही कोई भी राजनेता या जितने भी पार्टियां के नेता हैं इस पे वोट तो ली इनसे, लेकिन इनके हक और अधिकार की बात किसी ने नहीं किया।
हम्म। हम्म।
और रामनगर का जो प्रकरण है अरविंद जी, रामनगर प्रकरण में लगभग 145 बीघा जो जमीन है वो एकदम बिल्कुल फ्रेश है, उस पे ना तो कोई मुकदमा है और ना ही कोई उस पे कार्रवाई हो रही है।
हम्म।
अभी भी वो 27 साल से भूमाफिया मुन्ना और उसके बाद रामनगर का प्रधान सलमान उन दलित परिवारों की जमीन पे कब्जा कर रखा है और जोत रहा है। और अगर वो जोतने की कोशिश और कब्जा करने की बात करते हैं तो उन्हें मारने धमकाने की कोशिश करता है और धमकी देता है कि अगर हमारी जमीन पे आप आए तो इसकी खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। अरविंद जी।
बिल्कुल मिथिलेश, आपकी रिपोर्ट कहती है कि जो भी वहाँ के दलित हैं उन्होंने, चाहे वो 2022 का मामला हो, 2019 का मामला हो या फिर 24 का मामला हो, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को वोट किया है।
हम्म।
जैसे कि आपकी रिपोर्ट बताती है, आपके जो भी उन्होंने बयान दिया है उसमें रिपोर्ट बताती है।
जी। जी।
भारतीय जनता पार्टी कहती है कि हम सबका साथ सबका विकास के फंडे पर काम कर रहे हैं।
जी।
इन दलितों को पिछले 27 साल से इनकी ज़मीन पर कब्जा किया गया है, वो भी भूमाफियाओं द्वारा, और कार्रवाई नहीं हो रही है। और ये दलित जो परिवार है वो लाचार है, बेबस है, दर दर भटकने को मजबूर है। तो इसे किस एंगल से आप देखते हैं, क्या आपकी रिपोर्ट कहती है?
अरविंद जी, उन्नीस सौ अट्ठानवे, सत्तानवे से अट्ठानवे के बीच में चार छह महीने की हुकूमत बसपा की सरकार थी।
हम्म।
उसी बसपा की सरकार में इन दलितों को पट्टा का जमीन मिला था।
हम्म।
बाद में बसपा की हुकूमत जाने के बाद आ, कल्याण सिंह उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने। फिर वहीं पे पट्टे की जमीन जिन जिन लोगों को मिला था उस पे कब्जा का क्या कारण था, सरकार की या जिला प्रशासन की क्या ऐसी मजबूरियां थी, या उन भूमाफियाओं के मिली भगत से पैसा लेकर के या और कुछ लेकर के उन पे कब्जा उन लोगों को नहीं दिलाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
उत्तर प्रदेश में बसपा की सरकार ने इसको पट्टे को दिया, समाजवादी की हुकूमत आई, लेकिन फिर भी इन दलितों को जमीन नहीं मिला। तब जाकर के भारतीय जनता पार्टी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी के नेता आए और इन दलितों से ये कहा कि अगर आप हमको 2014 में वोट दीजिए तो हम आपके ये पट्टे की जमीन को हम दिला देंगे। 2017 में यही बात किए, 2022 में किए और 2024 में यही बात किए। तो तीन से चार टर्म में ये दलित परिवार भारतीय जनता पार्टी को वोट देते रहे, हिंदू के नाम पे वोट देते रहे और इनको आश्वासन दिया गया कि हमारी हुकूमत आएगी, हमारी सरकार आएगी तो इन खान माफियाओं, ये खान, ये जो भू माफिया खान है, इनके चंगुल से छुड़ा करके आपके जमीन को आपको दिया जाएगा। लेकिन आप सोच लीजिए, 2014 से लेकर के 2024 चल रहा है, उत्तर प्रदेश की सरकार दो दो बार बदली, तीसरी टर्म भारतीय जनता पार्टी के केंद्र में मोदी की सरकार बनी, लेकिन आज भी चाहे रामनगर के हो चाहे खाखादेही के दलित हो, इनके नसीब में आज भी पट्टे की जमीन नहीं आया और मिला तो सिर्फ सिर्फ नेताओं से धोखा, छल और कपट। अरविंद जी।
चलिए, बिल्कुल मिथिलेश जी, तमाम जानकारियों के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो जैसे कि आपने देखा और समझा, इस रिपोर्ट के मुताबिक एक बात स्पष्ट हो जा रही है कि हमेशा से दलितों पर अत्याचार हुआ है, इतिहास भी इस बात का गवाह है। संविधान बनने के बाद न जाने कितने कानून बनाए गए और तमाम नेताओं ने दावे किए, वादे किए कि हमारी सरकार बनेगी तो इसमें दलितों का विकास होगा, उनकी बातों को समझा जाएगा। लेकिन आज भी दलित हमेशा से उपेक्षाओं का शिकार हुआ है और ये रिपोर्ट भी बताती है कि आज भी देश का तमाम कानून बदले गए, किताबें बदली, कुर्सियां तक बदली गई, नेता बदले, सरकार बदले, लेकिन अगर कुछ नहीं बदला तो वो दलितों के हालात। फिलहाल इस रिपोर्ट को लेकर के आप क्या कहते हैं, कमेंट करके बताइएगा। शुक्रिया।